हलो गाइस कैसे हैं आप लोग मैं तो ठीक हो उमीद करती हूँ आप लोग फीबल को ठीक होगे एक उसर टाउन देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ खुरतिका बिग बॉस सीजन 17 में अब अभी शेक ने न पार्थ कर दी है अपनी हदे जी हाँ लाइन क्रोस कर दी है और अब ना उन्होंने विकी के साथ लड़ाई तो की ही है साथिसाथ विकी जैन को बॉड़ी शेम भी कर दिया है यकीन नहीं हो रहा तो गाइस मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अभी शेक को आ गया है बहुत जबर्दस गुस्ता जैसा कि हम सब जानते हैं इस वीकिन का पर सल्मान ने अभिशेक को आईना दिखाया उन्हें सच से रूगरू कराया और कहा कि वो आउट ओफ ट्रैक जा रहे हैं उनकी जो लांगविज है उनका जो बरताव है वो काफी जादा लिमिट क्रॉस हो रहा है और वो बरदाश नहीं किया जाएगा शो के अंदर पर बा लाइक है और अब उनकी उम्र पर सवाल उठा दिये हैं कहा है कि तू तो 40 साल का है तू है क्या नालायक है तू इस तरह की बाते अभी शेक ने विकी को कही है हलाकि विकी साइयम से उन्हें समझाते हैं कि इस तरह की चीजे मत करो पर वो उन तमाम बातों को सुनता नहीं है और वो लगातार उससे बहत करता जाता है विकी ये भी कहते हैं कि यार कम से कम में 40 में सफल तुहूं तू अपने आपको देख कि तू क्या है तू तू बेकार है लेकिन दोनों एक दूसरे पर कई सारे आरोप और प्रत्य आरोप लगा रहे हैं वही जो अभी शेख है वो वि आपकी जिगा दरसल जो विकी है वो अभी शेख को न समझा रहे होते हैं कि तुम्हें अपने गेम के लिए थोड़ा सा स्टैंड लेना होगा तुम्हें अपने आपको बदलना होगा तो ऐसे में जो अभी शेख है वो विकी को कहता है कि जल्दी करो जल्दी करो जादा मत कम शब्दों में बोलो मुझे बहुत बोरिंग लग रहा है तुम बहुत बोरिंग बाते करते हो और यही चीजे कही न कही बढ़ जाती है और फिर दोनों के बीच में दबरदस गंधी वाली लड़ाई हो जाती है और इसी दौरान जो अभी शेख है वो विकी को कर देते हैं बॉडी शेम नहीं बलकि एज शेम कैसा लगा वीडियो आपकी क्या राए है क्या आपको लगता है क्या सलमान एक बाद फिर से विकी की वज़ेत से अभ अभी शेख को बनाएंगे निशाना क्या विशेख को पड़े के सलमान से फिर से विकेंड का बार पर डाण देखना होगा दल्चास बस वीडियो में एतना ही